आइए हम जानते हैं MalaN गर्भनिरोधक गोली के बारे में, जो स्वास्थ्य केंद्र पर निशुल्क उपलब्ध है। इसमें ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दोनों हार्मोन्स होते हैं। यह एक सुरक्षित हार्मोनल गोली है और इसे रोज खाना होता है। MalaN 28 गोलियों का पैकेट होता है, जिसमें 21 गोलियां गर्भनिरोधक तथा 7 गोलियां आयरन की होती हैं। माहवारी शुरू होने के पहले से पांचवें दिन तक कभी भी गोली लेना शुरू कर सकते हैं। याद रखें, गोलियों का उपयोग शुरू करने से पहले डॉक्टर से जांच कराना अत्यंत आवश्यक है। MalaN खाने से लाभ। MalaN की गोली जहां प्रारंभ लिखा है और तीर का निशान बना है, वहां से शुरू करनी है और रोज एक गोली खानी है। जब महिला नियमित तरीके से MalaN खाती है तो उसकी प्रभावशीलता बनी रहती है। MalaN माहवारी नियमित करती है। इसके प्रयोग से माहवारी समय से आती है, खून कम बहता है, जिससे महिला एनीमिया से बची रहती है। यह माहवारी के दौरान होने वाले दर्द को भी कम करती है। गर्भ निरोधक गोलियां MalaN लेना कब शुरू करें? अंतराल के लिए महिला माहवारी शुरू होने के पहले दिन से पांचवें दिन तक कभी भी शुरू कर सकती है। स्तनपान कराने वाली महिलाएं प्रसव के छः महीने बाद शुरू कर सकती हैं, क्योंकि यह दूध की मात्रा पर असर डालती है। स्तनपान न कराने वाली महिलाएं प्रसव के तीन सप्ताह बाद शुरू कर सकती हैं और जिन महिलाओं का गर्भपात हुआ है वे उसी दिन से सात दिन के अंदर शुरू कर सकती हैं। अब जानते हैं कि MalaN कौन सी महिलाएं ले सकती हैं। नव दंपति जिनके कोई बच्चा नहीं है, एनीमिक महिला क्योंकि MalaN माहवारी नियमित करती है, जिन महिलाओं को यौन संक्रमण हो या माहवारी के दौरान अत्यधिक रक्तस्राव होता हो, ऐसी महिलाएं MalaN का उपयोग कर सकती हैं। हमारे लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि MalaN कौन सी महिलाओं को नहीं दे सकते हैं। 35 वर्ष से अधिक आयु की महिला जो धूम्रपान करती हो, छः माह से कम उम्र के शिशु को स्तनपान कराने वाली महिला, उच्च रक्तचाप हो यानी 140 बाई 90 से ज़्यादा, प्रसव के 20 दिन के अंदर स्तनपान न कराने वाली महिला, गर्भवती महिला, किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित महिला। इसके अतिरिक्त गोली खाना उन महिलाओं के लिए भी नुकसानदेह हो सकता है जिनमें निम्न संकेत दिखते हैं। पीलिया हो या पीलिया होने का इतिहास हो, स्ट्रोक, लकवा या हृदय रोग के लक्षण हो, महिला जिसके पैरों की शिराओं में रक्त का थक्का हो या माइग्रेन होता हो। ऐसी महिलाओं को MalaN की जगह कोई दूसरा साधन उपयोग करने की सलाह दे सकते हैं। MalaN से होने वाले शारीरिक बदलाव। मासिक चक्र में कुछ परिवर्तन हो सकता है, जैसे मासिक चक्र के बीच में खून या दाग धब्बे आना, मासिक रक्तस्राव कम होना और कम दिनों तक रहना, सिर दर्द या चक्कर आना, जी मितलाना, स्तनों में भारीपन और हल्का दर्द, वजन में परिवर्तन आना, मूड में परिवर्तन आना। ध्यान दें, यह शारीरिक बदलाव नुकसानदायक नहीं है और अक्सर दो तीन माह में ठीक हो जाते हैं। MalaN खाने से जटिलताएं होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, जैसे पेड़ू में दर्द या पैर में तेज दर्द होना, तेज सिर दर्द होना, शरीर व आंखों में पीलापन होना या सिर दर्द से पहले दृष्टि में रोशनी का धब्बा दिखना। ऐसी महिलाओं को सलाह दें कि वे जटिलताएं होने पर लापरवाही न करें और तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। MalaN की कुछ सीमाएं भी हैं। हर रोज़ याद करके एक गोली खानी होती है, चाहे संभोग हो या ना हो। हर माह एक नए पैकेट की ज़रूरत होती है। यह यौन संक्रमण से बचाव नहीं करती है। MalaN से दूध की मात्रा कम हो सकती है, इसलिए छः महीने तक के बच्चे को स्तनपान कराने वाली माँ को नहीं दी जाती है। आइए देखते हैं, यदि महिला गोलियां खाना भूल जाए तो भूली हुई गोली का प्रबंधन कैसे करें। अगर एक या दो हार्मोनल गोली खाना भूल जाएं तो जल्द से जल्द एक गोली लें या निर्धारित समय पर दो गोलियां एक साथ लें। यदि तीन या उससे अधिक गोली पहले या दूसरे सप्ताह में खाना भूल जाएं तो एक गोली जल्द से जल्द लें और निर्धारित समय पर गोली लेना जारी रखें। साथ ही अगले सात दिनों तक कॉन्डोम का प्रयोग करें और यदि पिछले बहत्तर घंटों में असुरक्षित संभोग किया है तो ईसी पिल्स का प्रयोग करें। यदि तीन या उससे अधिक गोली खाना तीसरे सप्ताह में भूल जाएं तो एक गोली जल्द से जल्द लें और निर्धारित समय के अनुसार हार्मोन की गोलियां लेती रहें। साथ ही आयरन की गोलियों को फेंक दें। हार्मोनल गोलियां खत्म होने के अगले दिन से नया पत्ता शुरू करें। अगले सात दिनों तक कॉन्डोम का प्रयोग करें और यदि पिछले बहत्तर घंटों में सेक्स किया है तो ईसी पिल का प्रयोग करें।